In this tutorial I will show you how to optimize installed RAM. Top पर हम देख सकते हैं कॉन्फ़िगर है या कॉन्फ़िगरेशन है इंस्टॉल्ड रैम। जब भी हम कोई पीसी परचेज़ करते हैं तो उसमें इंस्टॉल्ड रैम होती है, जो भी हम रैम यहाँ पर इंसर्ट करते हैं। तो four G B, six G B, eight G B, sixteen G B, sixty four G B, ये रैम्स हमारे पीसी में इंसर्ट होती हैं, यानी कि यहाँ पर इंस्टॉल्ड होती हैं। तो टॉप पर अगर हम देखें तो हमारे पास फोर जी बी है तो फोर लाख ये वैल्यूज़ हमने यूज़ करनी है अपनी रैम को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए। तो ऑप्टिमाइज़ किस तरह करेंगे, तो चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने माई computer पर राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ में आएंगे, चेक योर इंस्टॉल्ड रैम। यहाँ से हमने चेक करना है इंस्टॉल्ड रैम को, तो सिक्स जी बी रैम है, तो क्राइटेरिया को हमने फॉलो करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो जैसे ही हम यहाँ पर इंस्टॉल्ड रैम को चेक कर लेंगे, इस बॉक्स को क्लोज करेंगे और ओपन करेंगे टास्क मैनेजर को। टास्क बार पर राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर पर अप्लाई करेंगे तो टास्क मैनेजर का बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। यहाँ पर हमने चंद चीज़ें समझनी है, तो इसको क्या करना है, सबसे पहले हम इसको जूम करते हैं। जूम करने के बाद यहाँ पर जो सर्विसेज हैं बेसिकली ये रैम यूज़ करती हैं। तो यहाँ पर जो, अ, सर्विसेज हैं, सर्विसेज होस्ट लोकल, यानी कि लोकल सर्विसेज जो हैं इसको हमने, या जो ये रैम यूज़ करती हैं इसको हमने ऑप्टिमाइज़ करना है ताकि हमारी जो सर्विसेज हैं वो सही तरह से वर्क कर सकें। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं सर्विस होस्ट लोकल, तो यहाँ पर भी जो जितनी भी सर्विसेज हैं उनको रैम की रिक्वायर्ड है, तो इसको हम रैम प्रोवाइड करेंगे। तो प्रोवाइड किस तरह करेंगे, ये एक सिंपल सा फार्मूला है। सर्विस होस्ट जो है बेसिकली ये हमारे पीसी की तमाम जितनी भी सर्विसेज हैं उनको डील करती हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं ट्वेल्व एम बी, बेसिकली ये हमारी इंस्टॉल्ड रैम की शेयर्ड रैम है, तो इसको हमने ऑप्टिमाइज़ करना है। इस प्रोसेस को करने के लिए सबसे पहले हमने सर्च को ओपन करना है और यहाँ पर टाइप करेंगे रजिस्ट्री एडिटर। तो जैसे ही हम रजिस्ट्री एडिटर टाइप करेंगे तो टॉप पर हमने इसके बटन पर क्लिक करना है। जस्ट ये सिंपल इसको आप ओपन भी कर सकते हैं या रजिस्ट्री एडिटर के ऊपर हमने क्लिक करना है। तो रजिस्ट्री एडिट का बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा। इसको थोड़ा जूम करते हैं और इस प्रोसेस को समझते हैं। तो सबसे पहले हमने लोकल मशीन में आना है और सिस्टम इसके ऊपर डबल क्लिक कर लें या मोर के बटन पर क्लिक करने के बाद करंट कंट्रोल सेट इसको सिलेक्ट करना है और बॉटम में फाइंड करेंगे कंट्रोल। इस फोल्डर को जैसे ही हम सिलेक्ट करेंगे राइट साइड पर हमने फाइंड करना है एस वी सी यानी कि सर्विसेज होस्ट स्प्लिट थ्रेशोल्ड। इसके ऊपर हमने राइट क्लिक करके इसको मॉडिफाई करना है। यहाँ पर हम देख सकते हैं जो शेयर्ड मेमोरी है वो तीन लाख है, यानी कि तीन लाख अस्सी हज़ार है, तो इसको हमने चेंज करना है और इसी क्राइटेरिया को फॉलो करना है। जो फोर जी बी है या सिक्स जी बी, यहाँ पर हमारे पास सिक्स जी बी है, तो इसी क्राइटेरिया को हमने फॉलो करना है। तो सिक्स लाख यहाँ पर हमने टाइप करना है। सिंपल सा मेथड है इसको करने का। सिंपल यहाँ पर हमने इसको बैक का बटन प्रेस करके रिमूव करना है और सिक्स लाख यहाँ पर टाइप करना है। तो जैसे ही हम टाइप कर लेंगे, हेक्सा डेसिमल रहेगा, ओके करेंगे और इस बॉक्स को क्लोज कर देंगे। स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे और अपने पीसी को रीस्टार्ट कर लेंगे। इससे तमाम जितनी भी सेटिंग्स हैं वो अपडेट हो जाएंगी।